अनिल जी ने कहा कि ध्यान रखिएगा यह माइक पीछे खिशक रहा है सब कुछ पीछे खिशक रहा है थोड़ी लोग आगे हैं जिनमें आप हजरात यहां देखकर के ताकत बनती है कि इतने लोग मौजूद हैं और इस बात की फिक्र कर रहे हैं कि हम लोगों की साथियों की हत्याएं हो रही है और जिनकी हत्याएं नहीं हो रही है उब भय के माहौल में काम कर रहे हैं भय तारी है जो हत्या से भी ज्यादा बुरी और आपने काम नहीं करने दिया तो काम करना चाहते हैं उनको तो आप समझें कि वो आदमी रोज मरता है तेल तेल के और इसकी कोशिशें जो हैं वो करने वाले लोग उनकी तादाद बढ़ती चली जा रही है अद्यक्ष जी ने इसकी बंदिश नहीं रखिया कि कितनी देर बोलना है तो अलगि मैंने इनको सुझाव दिया था कि लोग बहुत हैं सुनने वाले भी और बोलने वाले भी लेकिन उनका समय तरह कर दीजिये मेरे समय तरह कर दिया है अदू मैं दिखिए सेंसर्शिप और निगरानी की जो बात है मोटे तोर पे अगर आप परिभाशिक तोर पे जाएं तो हम सेंसर्शिप के नाम से सिर्फ इमर्जेंसी को पहचानते हैं तो ओ सिंसर्शिप जिसमें कानून हाथ में लेके और उसका दुरूपयोग करके और आपकी लिखी हुई चीजों पर ठपा लगाने का काम वह पुरानी बात हो गई अब इस दंकी नादानी सरकारें नहीं करती हैं लेकिन उससे बुरे काम करती हैं उससे भी बुरे काम और इसलिए ये जो रोज सुनने में आता है कि अगोशित आपातकाल का महौल है इसमें अतिरंजना नहीं है क्योंकि आपातकाल जो हमने भोगा आपातकाल की तकलीफ है और खासकर censorship के मामले में कि आप जो कुछ कहना चाहते थे जो कुछ लिखना चाहते थे जो कुछ बोलना चाहते थे उसकी आज़ादी नहीं थी तो जिनोंने हमारी आज़्जादी चिनी उन्होंने कानून जो है एक इकतियार हासिल किया और हमको दबा दिया यह बूरा हाल इसलिए है कि ऐसा कोई इकतियार आपने हासिल नहीं किया है कहीं से भी ना किसी ने आपको दिया है ना आपने किसी अदालत से जुगाड बिठा है और उसके बावजूद अगर ऐसा मावाल है कि हम लोग सोचते हैं और सिर्फ इतने लोग नहीं जो सोचते हैं जो यह मौजूद है आप मानिए कि उनकी तादाद मी काभी बड़ी है बोलने वाले ज और censorship का जो मैंने आपको कहा कि censorship परिभाचाओं की घेरे से निकल के बाहर चली आई अब censorship जो है आप चीजों को मैनेज करते हैं यह जो management का आजकल पंड़ा है media management यह कोई नई चीज नहीं है पर इन दिनों में वाकायता आप पाते हैं कि हर विश्य विज्याले में मीडिया मेनेजमेंट पढ़ाया जाता है मैं इसे पहले कि दूसरी बात पर आऊँ इसको मैं आपको ख्याल दिलाऊं कि मैं एक विशुविद्याले की जो कारेकार्णी है पत्रकाहिता पढ़ाने वाली उसके उसमें शरीक था और उनको मैंने कहा कि आप यहां पर इमीडिया मेनेजमेंट क्यों पढ़ाते हैं इनीडिया मेनेजमेंट का मतलब ये है पढ़ाणा कि आप एक ही चछत के नीचे चोर और सिपाई दोनों की cái क्योंकि जो मीडिया मैनेज करने का काम करता है उसका काम उन खबरों को को न छपने देना है जो कि काईदे से छपती आप उसकी भी शिक्षा उसको दे रहे हैं आप पत्रकार भी पड़ा रहे हैं तो यह जो मीडिया मेनेजमेंट है इतना व्याफक और इतना व्याफसाइक जो है पूरा घराना हो गया है जिसमें भारत में अमेरिका की सबसे गारा हूँ जिस इमारत में जो अभी भी बारती जन्ता पार्टी ने छोड़ी नहीं है अपनी खुद की बहुत बड़ी इमारत बन जाने के बाद में भी बताया जाता है कि उसमें बड़ी तादार में अब लोग जो है इस बात की निगरानी करते हैं कि कौन क्या कर रहा है क्या लिख रहा है वगेरा वगेरा और उसके बाद में निशाने जो पर लोग आते हैं जिनको हम कहते हैं कि उनको ट्रोल किया जा रहा है या उनको लक्षे करके जो है वो उनको हतास करने के लिए किसी भी तरह से वो उनन लिख सकें वो जो निगरानी है उस निगरानी से य जो काम है ये censorship का ही एक पहलू है ट्रोल करना भी उसका एक हिस्सा है और उसके बाद media management आप करते हैं जो किसी नित किसी तरीके से खबरों को अपनी मर्जी से छपौने का काम करता है वो भी censorship का भी हिस्सा है फिर आप मालिकों के साथ में जो जुगाड बिठाते हैं वो भी censorship का हिस्सा है फिर आप संपादुकों के साथ में क्योंकि संपादुकों के बारे में मुझे जादा नहीं कहना चाहिए क्योंकि मुझे विरादरी से आता हूँ लेकिन मैं अक्सर एक बात कहा करता था कि पत्रकारों में रेपोर्टरों के जो संबंद हैं वो खबरें लाने के काम आते हैं पर संपात्गों के संबंद खबरें रोकने के काम आते हैं संपाद्गों को ज्यादा उठना बैठना मिलना जुलना नहीं चाहिए यह जो नेताओं के साथ में दलबहियां करना उनके यह चक्कर लगाना उनके घरों पे बैठे रहना उनके साथ में यात्राएं करना बल्कि विदेश यात्राएं प्रदान मंतरी के साथ में हमेशा आप जानते हैं कि संपदकी जाते हैं रिपोर्टर नहीं जाते थे उनका हग मार के जो पी एमोग कवर करता है संपदक चला जाता था जब बाहर जाने का मौका आता था अब मोदी जी ने ले जाना बंद कर दिया है उसके कारण दूसरे हैं कि आप उनको ले के जाएंगे पत्रकार तो यह जो सेंसरिशिप के अलग-अलग उपादान अलग-अलग च्छाया हैं या अलग-अलग रूप हैं यह उन से जदा खतरनाक हैं जो वैदानिक तौर पे एक एक शक्ति अक्तियार करने के बाद में आप पे लागू किये थे और इस तरीके से जो चीजें होती हैं उजादा बया हुआ है क्योंकि जो जानकारी लोगों तो आनी चाहिए उन नहीं आपाती हमारा काम क्या है हमारा काम जानकारी देना है और सिर्फ जानकारी देना नहीं है बलकि समझ का साजा करना है वो समझ का साजा अगर हम नहीं कर पा रहे हैं और यह सारी जो चीजें हैं निगरानी और सेंसरिशिफ मिलके अगर वो करने से हमको रोकती हैं तो आप मानके चलिए कि असल में हम उन लोगों की आजादी को खत्रे में डाल रहे हैं जिसको हम समाज कहते हैं पत्रकार की कोई अपनी आजादी नहीं होती है पत्रकार की आजादी समाज की आजादी है पाठत की आजादी है तीवी देखने वाले की आजादी है जो भी आपको पढ़ रहा है उसकी आजादी है वो आपकी आजादी नहीं है इसलिए अगर आपकी आजादी खत्रे में है जब हम कहते हैं पत्रकारों की तो असल में समाज की आजादी खत्रे में, क्योंकि वो चीज जानने को उसको नहीं मिल रही है, जो कि उसको जाननी चाहिए, अल्त में, मैं ताजा गुरान देता हूं जिसकी बात अभी हम लोग कर रहे थे, कहते हैं कि आजादी के बाद का सबसे बड़ा गोटाला, रफाल का है, क्योंकि वो फ और यहां पर जो है, किसी ने छोटे मोटे आदमी ने नहीं, एक देश के पूरू राष्ट्रपती ने, जो उस सौदे को करने में खुदी शामिल था, जब उस पर गाज गिरी, कि आपकी संगिनी जो हैं, उनको अम्वानी ने सिनेमा के साथ जो करार, सिनेमा का जो करार किय तो बात थोड़ी सी उलजने लगी, तो उन्होंने कहा कि मुझे उसका कुछ खास पता नहीं था, और अम्वानी को तो जो है, भारत सरकार लेके आई थी, इस तरह से बात उन्होंने कह दी, उन्होंने कह दी तो कह दी, मैं यह मानता हूं कि यह जो हमारे यह चीज़ें इस देश के हजारों अख़बारों में अगर आप हिसाब लगाएं, आप हैरान हो जाएंगे कि ज़्यादा तर में आपको यह चपावा मिलेगा कि फ्रांस की सरकार और दसू रफाल दोनों कमपनियों ने ओलॉन की बात का खंडन कर दिया है, इससे सफेज जूट बात हो न नेट पे मिल जाएगी, जो असली खबरती जिसी खबर बनाई गई है, उस एफपी की खबर में यह लिखा हुआ था कि रिलाइंस और दसू रफाल यह ओलॉन को पूछा गया कि यह लोग मिलके काम करें, इसके बारे में क्या भारत सरकार ने दबाव डाला था, यह दो कमप करती हैं, लेकिन इस मामले में हर को जानता है कि पहले भारत सरकार जो है, वो फ्रांस सरकार के साथ डील नहीं कर रही थी, पहले व्यापारिक डील हो रही थी, लेकिन इस सरकार ने कहा कि हम सीरी सरकार के साथ बात करेंगे, काफी काम इससे आसान हो जाता है, लेकिन जब आ बहाँत ये होई कि जब इस सरकार ने कहा कि वो जो विमान है वो विमान अब फ्रांस ही बनाएगा पहले भारत में बनाने वाला था लेकिन साथ में आप यहां पर जो पार्टनर रखेंगे वो अंबानी होगा यह उलोंद का कहना है और जो की सरकार पहले कह रही थी कि हमने इ कि किस तरीके से चीजें operate होती हैं किस तरीके से उनको manage किया जाता है लेकिन किस हद तक सफल हो सकती है यह आज की एक ख़र इस बात का उधान देने के लिए काफी है एक सफेज जूट जो था नहीं कोई और बात थी लेकिन आज यह बताया गया है कि जो मुद्दा उठा था फ दस मिनिट इसके साथ मेरे खाल में खत्म हो गए फिर अगली बार मौका मेलेगा तो पर दस मिनिट बार तरहेंगे धन्यवाद्ट